इस आमने लाल किला और अभी हम जा रहे हैं पोरा चांदनी चोक का वही रस्ता जहां से होकर नादिर शाइ टेल नादिर्शा सुनहरी मस्जित तक ग्या था आये मसर्या रश्ता और बुरतवारा शुनहरी मस्जित ऩुर अurgh साहिब और उस से आगे शुनहरी मस्जित इसी रस्ते से चलके नादिर शाह सुलहरी मस्जिद पहुंचा था इसी रस्ते से चांदरी चोट्थे से और यह देखिए यह दुद्वारा शिश्वन साहिब और इससे ओड़ा सा आगे चलते ही साथ में रोशन उद्वला मस्जिद जिससे की इसे देखिए हैं और मस्जिद जहां पर खड़ा होकर नादिर शा ने पतल्याम का हुकम धिया था और वो काला दिन इन्वी में देखा था मस्जिद के सामने उस वकत इधर यहां एक केकर पुलिस इस्ञान हूए कर ती पुलिस पाना हुआ करता लगा था आज वो नहीं है मगर यहीं वो जगह जहां पर दिल्ली की नालियों से खोन भै भैकर उखलने लगा था और आप यह समझेए कि उस दिन दो बज़ते बज़ते यहां पर इस पूरे एरिया में कोई इनसान जिन्दा नहीं बचा था वो बहार निकला और यहां पर उसने इसके सामने खड़ा हो करके अपनी तलवार को मयान से बहार निकाला उसको चमकाया और अपने सैनिकों से कहा कि जो भी इनसान मिले है उसको मार दो लोगों के घरों में घुसो लूटो और जो भी धन दोलत संपती मिले उसको लूट लो ये बात 11 मार्च 1749 ती ये है वो मस्जद ये मस्जद उस वक्त भी थी और इस मस्जद में नमाज पढ़ने के बाद वो बाहर निकला और उसने दिल्ली में मार काटने चाहिए वो काला दिन दरहसल इसी मस्जद से शुरू हुआ था ये नो वजे की बात है जब मार काट शुरू हो गई थी आज इसके चारों तरफ पुरा बड़ा मार्केट है जैसा कि आप देख रहे हैं उची-उची बिल्डिये हैं और मस्जिद के दाई तरफ कहें तो गुरूद्वारा शीशकंज साहिब एक एतिहासिक जग है इस सुलहरी मस्जिद का अंदर का हिस्सा आप देख रहे हैं सामने पुराने उसी वक्त के बने होगे है देल बूटे और कशिदाकारी और थोड़ा आगया आप देख रहे हैं उर्दू में और फार्सी में कुछ आयते हैं लिखी हैं आपका नाम सेयद शेहबाज अली सेयद शेहबाज अली शेहबाज वाई मस्जिद जो है इसके बारे में थोड़ा बताएंगी कि इसका क्या इतिहास से मस्जिद का इसमें इसके बताए है बाटशा इंहोंने टलवार निकाली थी वह यहीं से हुआ था हैं तो तलवार उन्होंने पहले कहते हैं कि उन्होंने स्टित में नमाज पड़ी प्रिमाज पड़ी प्रिमाज पर लुग्षर दितना कि लोगों से दब आप शुरुआ एपिया मैं निचे उत थे तलबार चमकाई जी तो फिर उन्होंने निकालिक तल्वार मियान में उन्होंने जाने तक गतल्य ल्थी और कि अनिफी dos 거는 कें Transform दिखा और सबको मतलब जो है यहां पर कतलया मुद्ध तो उसके बाद यह कितने लोग मरे हो गए इसको अंदाज़ा कुछ है नहीं तो इसके मारी माम साब भी है नहीं है नहीं पता सकते हैं सारी तो कहते हैं ऐसा है इसा है इसके में पढ़ा है कहीं लिखा हुआ कि उस दिन दो बज़े तक नो से लेकर के शुगर नो बज़े से लेकर और दो बज़े तक यह कतलयाम चला था तो कहते हैं कि उस दिन यहां पर ही सेरी आंगे पूरा चांदरी चोक लगा लगा लो चावडी बजार और दरिया गंज तक तो यहां कोई जिन्दा इंसान नहीं बचा था बोलते हैं जो थे बचे थे भाग गए जो न न बहुत सामने दिखी कि चाई गज़े मर गए और तया के अटना खून बहा था कि मतलब नालियों में से उफणा लगा था इतनुपार नालियों जो पहंते हैं पन्दात लोग को बटाते हैं यहां यहां ही रहते हैं इसी नि तो हम चाहते हैं कि ऐसी एतियासिक चीज को सारे देश को जाने बल्के सारा संसार जाने इस बाइब यहां पर क्या हुआ उच दिन यह ग्यारा मार्च 1749 की बहुत शुक्रिया